ये तस्वीरें उत्तर प्रदेश के सहरनपूर जिले की हैं। सहरनपूर की कुतुबशेर थाना पुलिस ने एक अवैद तमंचा फैक्टरी का भंडा फोड किया है। आप देख सकते हैं इनके कबजे से भारी मात्रा में अवैद तमंचे बरामद हुए हैं। ये सभी तमंचे बराए गए थे और कहीं न कहीं इनका इस्तमाल अब विधान सभा चुनाव 2022 में भी हो सकता था। इससे पहले ही पुलिस ने इस अवैद फैक्टरी पर छापा मार दिया। मौके से दो लोगों को गिरफतार किया गया है जबकि इनका तीसरा साथी फरार हो गया। ये लोग मोटर साइकिल के शोकर की पाइप से तमंचों की नाल बनाया करते थे। इनके कबजे से चार मसकट भी मिले हैं जिनें देशी भासा में चोटी बंदू कहा जाता है। और दूसरे वजार भी इनके पास से मिले हैं। विधान सबाचुनाव 2022 से पहले इस कारवाई को साहरनपुर पुलिस की बड़ी कारवाई माना जा रहा है। ये सभी हत्यार एकता कलोनी इस्थित एक बंद मकान में बनाये जा रहे थे। तो तुब सेर इंस्पेक्टर पियूस दिक्सित का कहना है कि जल्द फरार अभियुक्त को भी गिरफतार कर लिया जाएगा।